जी नमस्कार, क्लास 10 का Mathematics, Chapter 1, Part 2, Episode 2, Real Number लेकर के आए हैं, Advanced School Math and Science में आपलों का स्वागत हैं, इसमें हम लोग को जो पढ़ना है ना, रेशनल नमबर और इरेशनल नमबर वहां पर पाचाना सीखा था, कि कौन रेशनल नमबर है, जैसे, रूट 2, रूट 3, यहां रूट 4, रूट 5, तो रूट 2 को 1.414, रूट 4, सम्थिंग, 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 सम् नहीं जानते हो इरेश्णल होता है इस में पर रूट टू को रूट और रूट थिरी को रूट फाइब को यानि यह इरेश्णल नंबर है यह इवित इस ऑई और यह इस इस सब्सक्राइब अब हम पाचाने के कैसे है कि रूट 2 एक irrational नमबर है तो यहाँ पर एक theorem हम paste करेंगे यहाँ ध्यान देना अगर इस A square को कोई प्राइम नमबर P काटी है तो A को भी P काटेगी A square को कोई प्राइम नमबर P काटी है यहाँ फैक्टर है तो A का भी उसका फैक्टर होगा यहाँ बात क्लियर हुआ कि नहीं हुआ और तुम जानते हो कि rational नमबर में A by B के फोर्म में होता है B not equal 0 होता है और यह rational नमबर जब standard फोर्म में होता है तो A and B को प्राइम होता है को प्राइम मतलब इसका A and B का A C F 1 होता है यह को प्राइम का पाचान होता है तो अब प्रूब करने का चुँ तरीका है वह डाइरेक्ट प्रूब कर सकते हो तो यहां लेट किया कि तब A स्कॉर बटे B स्कॉर यानि तू भी स्कॉर इसकार इसकार तू यह स्कॉर होगा बोलू अब यहां पर यहां बात समझो A स्कॉर को बोलू A स्कॉर को टू काट रहा है इसलिए A को भी टू काटेगा काटेगा पतलब यह बराबर टू सी लिख सकते हो अरे कुछ ने कुछ ताम से काटेगा न बोला है अब यह टू सी लिख होगे ते यहां पर 2 B स्कॉर इसकार 2 A स्कॉर के जगा पर फैडू राख दिया ते यहां पर 4 C स्कॉर हो जाएगा अब उल्टा किरिया करो यह B स्कॉर को यहां पर यह टू बार में काट दिया है यानि B square इसका 2 C square है यानि यह B square को 2 prime number काट रहा है यानि B को भी 2 prime number काटेगा बोलो यानि तुम यहाँ पर कह सकते हो कि A को भी 2 काट रहा है और B को भी 2 काट रहा है इसका मतलब A और B को दोनों 2 काट रहा है यानि इसका A C F यहाँ पर 2 है यानि हमारा माना हुआ गलत है यानि root 2 rational number नहीं है बलकि irrational number है फिर से कोशन करवा देता हूँ चुकि या कोशन इस बार बोर में आने का chance बन रहा है जैसे आपका कोशन होगा root 5 एक irrational number है यह साबित करना है तो root 2 हीजे, आप माल लो, rational number यहां बात, अगर rational number है, तो root 5 बड़ाबर A by B लिखोगे और A और B यहां पार composite number होगा, A and B are composite, sorry, co-prime number, co-prime number यहां इसका A C F 1 होगा, अब दोनों तरफे square कर दो, तो यहां पर 5, यहां A square, B square यहां A square is called to 5B square, अब A square को 5 काट रहा है, तो A को भी 5 काटेगा, तो इसको हम A बड़ाबर 5C लिख सकते हैं, अब यहां पर तुम्हारे पास क्या है, यहां बात लिख सकते हो, अब यहां पर 5B square is called to A square हो गया, 5B square होगा, यह वाला भैलू रख दो, 5C का square, यहां 5B square is called to 25C square, यहां 5 बार में काट दिया, यहां B square is called to 5C square, यानि यहां पर B square is called to 5C square है, B square को 5 काट रहा है, B को भी 5 काटेगा, यानि यहां जो आप माने थे A by B, इसको भी 5 काट रहा है, यानि SCF इसका 5 है, यानि A B co-prime number नहीं है, अब जब यह co-prime number नहीं है, तो यहां बात को यहां पर तुम्हारे पास जानना जरूरी है, यानि यहां आपका irrational number है इस टाइब से और कोशन की बात करो तो यहां पर अगर यहां पर 2 पलास root 3 को यह साबित करना है कि यह irrational number है तो यहां पर 2 पलास root 3 है इसको A by B माल लो यानि root 3 is equal to यहां पर 2 उधर चला जाएगा अब इसको तू solve करो root 3 अब solve करेगा तो solve करेगा तो तुम्हारे पास क्या मिलेगा यहां बात को जाना जरूरी है तो यहां पर देखो कि A by B minus 2 तो A by B तो rational number है बोलो भई और 2 भी rational number है और rational number का difference rational number ही होता है जब यहां rational number होगा अईये वाला irrational number होगा यानि दोनों में अंतर है यानि कन्राडिक्टर गया ने वाला इस तुम्हें बड़े आप चिखेंज सब्ड़ी ह्गे से रोचया ऐसे लिक आए विवारे में चखेंज से तुम्हें करना है é इसको A by B माल लो यहां रूर्थीरी पराबर A by 2 भी हो गया यह rational है और यह irrational है यह गलत मानना हुआ इस टाइब से तुम्हें साबित हो गया कि rational number और irrational number प्राचानने तुम्हें आ गया है अब तुम्हारे पास question session का time आ चुका है यहां पर तुम्हारे पास question session का time आ चुका है चुकि इसमें हम लोग एक बार revision भी कर भाएंगे कि किसी कारण बस अगर 1.1 छूट गया है तो उसको यहां पर सिखा देंगे और 1.4 जो है आपका फोर भी छोड़ दिया है तो उसकी भी चर्चा यहां पर कर देंगे चुकि यह नहीं वाली book में दो ही exercise पराया है 1.2 और 1.3 लेकिन आपको यहां पर पुरानी वाली book में 1.1, 1.2, 1.3 और 1.4 है तो आप भी पहले इस question को हम लोग कर लें तो आप उसको भी करवा देंगे तो ज़्यादा आच्छा होगा यहां पर root 5 is irrational number तो इसको ऐसे मानोगे root 5 is a rational number यह late किया अब यहां पर rational number है इसका मतलब root 5 बराबर a, y, b लिख सकते हैं यहां पर यह भी ध्यान में रखना है कि a and b आपका यहां पर co prime number होना चाहिए यानि a and b का a cf 1 होना चाहिए यहां बात तुमारे पास आना चाहिए अब दोनों तरफे square कर दिया both side squiring अब यहां पर 5 हो गया a square b square यानि a square is equal to 5 b square यह बात किलियर हो गया अब तुम्हें थियोरम पढ़ा था कि a square is equal to 5 b square है मतलब अगर a square को 5 काट रही है तो a को भी 5 काटेगी तो 5 कितने times में काटेगा तो वह c times में काटा यानि a बराबर 5c हो गया अब तुम्हारे पस क्या होगा ना यहां पर 5 b square is equal to a square है यानि यहां पर 5 b square is equal to यहां पर 5 c का whole square है यानि 5 b square is equal to 25 c square हो गया 25 यानि b square is equal to 5 c square हुआ अब फिर यहां logic लगाएंगे कि b square को अगर 5 काट रही है तो b को भी 5 काटेगी अब यहां पर तुम क्या रखोगे कि माना था a by b माना था a b 5 का multiple a b 5 का multiple है यानि a cf इसका क्या है 5 है यानि हमारा माना हुआ 100% गलत है इसमें इसलिए लिखेंगे कि हमारा मानना गलत है 3 प्लस 2 रूट 5 इसी राशनल नंबर यानि a by b मान लेगे राशनल नंबर में तो यानि 2 रूट 5 is equal to a by b minus 3 यानि रूट 5 2 से डिवाइट करेंगे a minus 2b और 3 minus 2 या रेशनल नंबर है और ये भी रेशनल नंबर है रेशनल का रेशनल रेशनल यहां होता है और इधार इरेशनल है यानि यह माना हुआ हमारा गलत है अब अगली प्रस्ट प्रूब दाट अब फोलोईंग आर इरेशनल नंबर इसी रंग से प्रूब कर दोगे कि उपर रेशनल है नीचे रेशनल है तो रेशनल बाइट रेशनल रेशनल होता है यहां पर रेशनल इंटू रेशनल रेशनल होता है और यह रेशनल प्रस रेशनल भी होता है रूल से भी करोगे तो अराम से हो जाएगा अगला प्रस्त तुम्हाया लेकिन अभी हम लोग यहां पर सांत नहीं बैठेंगे जो नहीं वाले बूक में चुकि दो ही exercise दिया है exercise 1.2 और exercise 1.3 दिया है अब हमारे पास समय अभी है तो हम लोग कोशिश करेंगे कि आपको जो exercise 1.1 में पूरानी वाली बूक में जो बात दी गई है उसको यहां पर किलियर कर दिया जाए तो यहां पर हम लोग देख लेते हैं पुरानी वाली बूक चुकि 1.1 भी आपको यहां पर कर लेना ज्यादा अच्छा होगा चुकि आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपको प्रोब्लम आएगा तो यहां पर एक्सासाइज 1.1 के लिए 1.1 के अगर हम बात करेंगे तो इकली डिविजन अल्गोरित्म से एस से अप निकाला है पहला कोर्शन है एक्सो पैंटीश आएंड दोसो पचीश का दूसरी कोर्शन है 1.96 आएंड 38,220 का तीसरी कोर्शन है 8,6,7 एंड दोसो पच्पन का इसमें ये एक प्रशन हम कर देते हैं यहां रॉफ आइडिया करेंगे 135 दोसो पचीश है एक बार में आ गया और 90 135 यहां 45 और यहां पर 135 पांतियाई पंद्रा यहां पर अब इसी को इल्गोरित्म के माध्यम से अगर करना हो तो दोसो पचीश यहां हो जाएगा 135 इंटू बान पलस 90 यहां 135 ला दोगे यहां नब्बे गुने एक पलस यहां पर नब्बे तो यहां पर बचा फोटी फाई अब नब्बे यहां लाओगे यहां पर नब्बे ही लिखना था इस नब्बे को 45 इंटू नब्बे हो जाता तेहां नब्बे को लाओगे तेहां पर 45 इंटू यानि जिरू आ गया यानि 45 इसका इस एफ हो गया इस धंग से आप कोश्टन नमबर टू को देखो गए तो कि सो देट एट अनी पोजिटिव और इंटीजर्स जब छे वला बात में हम बताए थे कि जब छे से हम भाग देंगे तो रिमेंडर जीरो बचेगा वन बचेगा टू बचेगा इसको 6M Plus 1 लिखेँगे 6M Plus 2 और 6M Plus 3 यहां 6M Plus 4 यहां 6M Plus 5 इसमें ओर नमबर कहा कहा है यहां यहां ओर नमबर है यह कोश्टन दिया है कि ओर इंटीजर्स को 6Q Plus 1 6Q Plus 3 और 6Q Plus 5 लिखा जा सकता है इसके बारे में जानेगा इसके बारे में जानेगा इनी आर्में आपका 616 मेंबर्स इस्टू मार्च ब्याएंड आर्मे बैंड जोएट 32 मेंबर्स यारे यहाँ पर तुमको 32 हो और यहाँ पर 600 यहाँ 6 है यहाँ पर तुमारे पास कितने बारे में लग जाएगा तो यहाँ पर तुमको एक बार में पहले लगा आप यहाँ 11 में से दू गया 9 और यह लग नौ दिने यहाँ पर आपका हो गया 18 अनौतिया 27 का 20 यहाँ 16 मैंसे 8 और यह 0 अट्चाव को बतीर यह बात तुम्हारा क्लियर हो गया इन्हीं आठ हो जाएगा अगला इसी डंग से का रहा है कि युकुलिट का डिवीजन निमों बताना है इसक्वार के लिए यहाँ पर देखो इसक्वार के लिए हम क्या लिख सकते हैं इसके बारे में तुमको सिखाने क से ने में ने वताया है यानि दुनिया के कोई भी नंबर को कगर स्कॉर क्यूं कुछ भी चैक करने रहे तो वह थीं से देखो तब्रेया तीन के 700 जीरो होंगे दूसरा 3 के multiple 1 होगे और तीसरा 3 के multiple 2 होगे यानि 3 को अगर integers हमने माना यानि Z3 का तो Z3 का एक remainder 0 होगा यहाँ पर 1 होगा और यहाँ पर 2 होगा अब इसका square करेगा तो यहाँ पर 9m square होगा और इसका square करेगा 3 plus m का whole square तो यहाँ पर 9 m square और यहाँ पर 6 m plus 1 और इसका हम लोग करेगा तो 3 m plus 2 का whole square तो यहाँ पर 9 m square और 3 दुना 6 दुना 12 m plus 4 होगा अब गौर से देखो इसको तो तुम 3 का multiple लिखोगे ही यहाँ पर भी 3 का multiple यहाँ तक लिखोगे बोलो यहाँ यहाँ पर लिखोगे ही लिखोगे यहाँ तक भी 3 का multiple आई 4 को अब तुम 3 plus 1 लिख दोगे तो यहाँ तक भी 3 3 का multiple लिख सकते हो और plus 1 यानि यह square वाले number को यह तो 3 m लिखेंगे यह 3 m plus 1 के multiple में लिखेंगे अब गौर से देखिए यह square को यहाँ 1 है यहाँ 4 है यहाँ 9 है 16 है 25 है 36 है यानि यहाँ पर यह 3 के multiple से एक जादा यह भी एक जादा यह 3 का multiple एक जादा एक जादा यह 3 का multiple यहाँ बात आपका clear हो गया है अब हम लोग आँगे जो हम बात करेंगे वह बात यह होगी कि अगर Q की बात करेंगे तो यहाँ पर 3 Z 3 की ही बात होगी यानि 3 से हम भागा देंगे तो 0 होगा 1 होगा यह 2 होगा यानि 3 हम multiple 0 और यहाँ पर 3 हम multiple 1 और यहाँ पर 3 हम multiple 2 अगर हम Q की बात करेंगे तो यहाँ पर 27m q हो जाएगा अगर इसकी q की बात करें तो 3m प्लस 1 का whole q तो यहाँ पर 27m q और यहाँ पर फिर 27m square और यहाँ पर यहाँ 9m प्लस 1 यानि अब इसका हम करेगा तो 3m प्लस 2 का whole q 27m q और यहाँ पर यह दो भी सामिल और तो यहाँ पर हो जाएगा 3 और 9-27 और 4 यानि यहाँ पर 3 combination 1 3m का whole square और 2 हो जाएगा तो यानि 9 तिया 27 दूनी 54m square अगला हो जाएगा 8 तिया 24m 24 यहाँ 3 combination 2 करेंगे तो 3m प्लस 1 2 के power 2 तो 3 ती आई 9 और 4 चट तीश और फिर आगे आजाएगा 8 यानि यह गौर से देखिये यह 9 से कटने वाला है और यहाँ रेमेंडर 8 बच रहा है यह भी 9 से कटने वाला है रेमेंडर 1 बच रहा है यह 9 से कटेगा यानि कोई भी अगर Q नंबर लिखते हो 1 लिखते हो 8 लिखते हो यह 27 लिखते हो 64 लिखते हो 125 लिखते हो तो यह तो 9m होगा या 9m प्लस 1 होगा या 9m प्लस 8 होगा यही प्रूब करने के लिए दिया है यानि यह अब तुम्हारे पास बिलकुल आपका किलियर हो गया है इसमें कोई तरह का दिकत नहीं है अब तुम्हारे पास थोड़ी सी अभी और बाते हम लोग कर लें तो यहाँ पर तुम्हारे पास आ जाएगा तो terminate non terminate की बारे में बाते हैं तो यहाँ पर exercise 1.4 को भी अगर हम कर लेंगे तो बाते हो जाएगा तो यहाँ पर कौन terminate है और कौन non terminate है यहाँ बात को तुमको यहाँ पर करना है तो यहाँ पर देखो terminate का definition यह होता है कि अगर denominator को जो 2 to the power m और 5 के power n के ही से लिखा जाए तो वहाँ आपका terminate होगा और इसके अलावे लिखा जाए तो यहाँ non terminate होगा यहाँ बात आपका clear हो गया है तो आपको यहाँ पर तुमारे पर तुमारे पास किसी धंका question आएगा तो तुमारे पास clear हो जाएगा इसमें कोई शक नहीं है अब तुमारे पास थोड़ी सी और हम बात करेंगे और आपका कहानी खतम हो जाएगा जैसा कि वहाँ पर पर परे थे कि LCM of A and B into LCM of sorry LCM of A and B तो A into B होता था यानि LCM of A and B बराबर तुम लिख सकता था कि A cross B और A C F A B होता है इसी धंक से A C F of A B को फिर लिख सकता था A cross B और LCM A B होता है या बात तुमारे पास clear हो गया है इसमें कोई तरह का दिक्कत नहीं है लेकिन अगर यह तीन डेटा का हो तो तीन डेटा का होगा तो क्या होगा LCM आपका P, Q, R बराबर यहाँ पर P into Q into R और A C F of P, Q, R divided दो दो करके A C F of P, Q, Multiply A C F of P, R Multiply A C F of यहाँ पर P, Q, Q, R तो यहाँ Q, R इसी ढग से A C F अगर निकालेंगे P, Q, R का तो यहाँ P, Q, R is equal to यहाँ पर P, Q, R into LCM of P, Q, R divided LCM of P, Q multiply LCM यहाँ पर P, Q, P, R and LCM of Q, R तो आपको शमाप्त हो गया है मिलते हैं अगले वीडियो में मिलता है IP अगभ हृ मिलते हैं कि लिवता है